नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक लक्ष सरकारी नौकरी में मैं अमित सोनी आज आपसे नर्मदा नदी से रिलेटेड कुछ इंपोर्टेंट बातें शेयर करने वाला हूं देखो दोस्तों सबसे पहले तो नर्मदा नदी पर कई डेम बने हुए हैं जिसमें नर्मदा नदी पर देश का पहला बैराज मलब नर्मदा नदी पर पहला बैराज बनने वाला है ये बैराज हमें कहीं देखने को मिलेगा तो हर्दा में बनेगा अब देखो हर्दा में एक है बैराज बन करके तयार हो रहा है इस बैराज में करीब 31 गेट बनेंगे और प्रतिक गेट की उचाए करीब 15 मीटर होगी यदि आप देखो गे अभी तक इस बैराज के बनने से इस बैराज के बनने से तीन जेले कौन-कौन से जैसे हर्दा देवास वह सीहूर की जमीन जो ह होगी वह क्या हो जाएगी इसके अंडर आएगी और यह मान के चलो इससे फाइदा क्या होगा इससे फाइदा सबसे पहले तो इरिगेशन प्रोजेक्ट से रिलेटेड फाइदा होगा और यदि आप देखो गे ठीक है इस बैराज के बनने से नरमद अपुरम की और पचास किलो मेटर तक पानी ही पानी देखने को मिलेगा मलब ये मान के चलो कि तीन जेले सबसे ज़्यादा बेनेफिट पाएंगे वो है हरदा, देवा, स्वासीव अभी तक नर्मदा नदी में कोई भी बैराज नहीं बना है दोस्तों हाना अब क्या है दोस्तों इसकी खासिया देदी आप देखोगे इस बैराज बोलें या बांध बोलें एक्चिली इसका क्या है बैराज है ये करीब इसकी लंबाई 2913 मीटर होने वाली है और इसके लिए क्या होगा ये प्रॉपर वेसे इरिगेशन और इरिगेशन के साथ साथ इलेक्टरसिटी का प्रॉडक्शन भी हमको देखने को मिलेगा अब देखो क्या है दोस्तों नर्मद अनदी पर कई डेम है जैसे हम देखते हैं सरदार सरोबर डेम सबसे बड़ा डेम है जो की कहीं पर बना हुआ है तो गुजरात के नौगान आमक जगह पर है लेकिन अभी तक इस पर एक भी बैराच नहीं बनाता तो जब भी अब देखते हो बांध जब भी बनाये जाता है तो उसमें वाटर का स्टूरेज होता है और बाराच क्या होता है बाराच जनरली क्या होता है ये वाटर फ्लो को कंट्रूल करता है बांध में हमेशा पानी को स्टूर किया जाता है लेकिन बाराच में डारेट इसका जो फ्लो है वो फ्लो क्या किया जाता है चेंज कर दिया जाता है तो ये मान के चलो कि बांध में आपको क्या देखना है मतलब एक प्रकार से बांध का ही रूप है लेकिन इसमें water का storage नहीं होता है ये सिर्फ क्या करता है water flow को control करता है ये खासियत हमें किसी में देखने को मिलती है तो ये हमें बेराज में देखने को मिली अब थोड़ी से और basic information हम नर्मदा नदी के बारें बात करेंगें देखो दोस्तों नर्मदा रेवर मद्व प्रदेश की lifeline कहते हैं हना जिसे अपन क्या बोलें जीवन रेखा बोलें और ये कहीं से originate होती है तो नर्मदा originate होती है कहां से दोस्तों अमरकंटक से और अमरकंटक कहां पर है तो अमरकंटक हमें मैकाल रेंज में मिलता है मैकाल है जिसका नाम है अमर कंटक और अमर कंटक से तीन रिवर निकलती है जिसमें से सबसे important रिवर जो है वो है नर्मदा नर्मदा की total length यदि आप देखोगे यह total length है इसकी कितनी 1312 कितनी length है दोस्ते इसकी नर्मदा की total length है 1312 जिनमें से 1077 जो है यह कहीं पर बहती है तो MP में बहती है और दो यदि आप देखोगे 74 km करीब यह महराश्ट्रम बहती है और उसके बाद 161 km यह कहीं पर बहती है तो गुजरात में तो 161 कहां पर गुजरात में तो अब हमारे इंपोर्टेंट क्या है नर्मदा रिवर पर कई डैम है जैसे मैंने आपको बताए कि सर्दार सरोगर वहीं इंद्रा सागर ठीके वहीं पर आपने अवंती बाई सागर करके कई डैम सुने होगे महिश्वर अनो महिश्वर डैम वगेर उमकारेश्वर यह सभी नाम आपने सुने होगे लेकिन लेकिन आपने ओके अभी तक बैराज नहीं सुना होगा यह बैराज कहीं पर बनने वाला है तो अब यह कहां पर बनेगा दोस्तों हरदा में बनने वाला है कहां प वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत